चोरों का आतंक थमने का नाम नहीं ले रहा है। चोरी कर ली। जानकरी के अनुसर मिथलेश कुमार सिंग के घर में कोई नहीं था। ताला बंद रहने की कारण चोरों ने घटना को अंजाम पूरे इत्मिनान के साथ दिया। सुवे जागे। तो उन्होंने देखा कि घर का सारा सामान एधर उदर बिखरा पड़ा है। पीडित राजेश सिंग ने बताया कि बकसे में रखा सौने का मांगटी का पाजेव के अलावा पीतल के बरतन को चोरों ने गयब कर दिया। उन्होंने बताया कि चोरों ने बकसे में से कीमती सामन निकाल कर आहर की समीप फैक दिया था। खोजबीन के बाद पता चला कि बकसा वहां फैका गया है। वही ग्रामिन घटना को लेकर चिंतित है। इधर मामले को लेकर पेडित परिवार की ओर से शेर घाटी थाने में लेखित शिकायत की गई है। उधर पोलिस ने शुकायत के बाद मामले की जाच परताल शुडू कर दी है। आप दूसरे घर में थी है। पुरान खर में रहा है। अच्छी यहां ताला लगा हुआ था। ताला लगा हुआ था। जारके जारके कोडा का वारा रूट सागे। कितना किसका घर है यह निकलेसिं के हाई। कौन लगते हैं वार्पी। पेटा लगता है। चांदी का तिनको पायल था। कुछ पहले के बुजूर्ग माता है। वह रखी हुई थी चांदी के सीकाती सुगो। और कमर्धनी था। धोड़ा सिंग्राव जो बोलते हैं वह सब था। और एक मंग्ती का था। वह चोरी चला गया। और थोड़ा बहुत कुछ पैसा था। महा का चला गया। लगभग कितना का जेवर होगा। लगभग करीब करीब सी नीटी में रिवरत कुछ लांगरा के करीब चला गया। अटी कैसे घुसे था चोर कुछ पैजा। और चछत के उपर से घुसा था। ये सब भग्सा शहां फ्यका हुआ था। इसब फ्यका हुआ था। फैका हुआ था सर, आपको पंडित बिगा। के बादान के में फेका हुआ था है ने कि पता चला चोरी हम तो सर सुबा उठे अब सोच के लिए जा रहे थे इसके बाद पता चला कि हमारे घर में चोरी हो गया मनोज सुन्डी जी की ओर से विश्व कर्म पूजा गांधी जेंधी दुर्गा पूजा के शुब अफसरबर सीजेल कथारा प्रचेत्र के तमाम चेत्रवासियों को धेर सारी शुब गामनाएं वबधाई